चलिए दोस्तों, अब समझ लेते हैं कि यदि आपके पास जीएसटी की सर्टिफिकेट है और उसके बाद आपको उसे अमेंड करना है, यानी कि इसमें कुछ संशोधन करना है, यदि आपको उसको रद्द करना है यानी कैंसिल करना है, और एक बार वो अगर कैंसिल हो गई है तो उसके बाद आपको कैंसिलेशन वापस लेना है, यानी कैंसिलेशन का रेवोकेशन करना है। आइए समझ लेते हैं कि इन सारे प्रक्रियाओं के पीछे कैसे सब होता है। ये जो अमेंडमेंट प्रक्रिया है ये सारे लीगल टैक्सेबल पर्सन्स के लिए लागू होती है और इसके साथ-साथ वो उन लोगों के लिए भी ताल्लुक रखती है जिन्हें यूआईएन इशू किया गया है, जैसे कि संयुक्त राष्ट्र से संदर्भित एजेंसियां, विदेशी दूतावास इत्यादि। तो यदि आपके पास जीएसटीआईएन है या यूआईएन है, यही प्रक्रिया होगी आपको अमेंडमेंट करने की। जिस जानकारी के आधार पर आपने पैन कार्ड प्राप्त किया था, जैसे कि आपका पैन कार्ड नंबर, आपके बैंक अकाउंट डिटेल्स या और भी कोई ऐसी अन्य जानकारी, अगर इसमें से किसी भी जानकारी में कुछ बदलाव आता है तो आपका दायित्व है कि आप जीएसटी अथॉरिटी को तुरंत ही इस नई जानकारी के बारे में बता दें और आपको ये करना पड़ेगा पंद्रह दिनों के समय सीमा के अंदर। ध्यान रखिए, पंद्रह दिन मतलब फिफ्टीन वर्किंग डेज। कोई भी जानकारी में बदलाव के लिए आप इस्तेमाल करेंगे form G S T R E G ग्यारह। अब यदि आपकी जानकारी में कोई बदलाव आता है तो आपको जीएसटी अथॉरिटी को उसके बारे में बताना ही पड़ेगा, लेकिन केवल कुछ ही स्थितियों में जीएसटी अथॉरिटी की अप्रूवल की भी ज़रूरत है और वो अप्रूवल कुछ ही चेंजेस के लिए है, सारे चेंजेस के लिए नहीं है, और वो भी आपको पंद्रह वर्किंग डेज में मिल जाएगी। अब दोस्तों, ये कौन सी परिस्थितियां हैं जिसमें आपको जीएसटी अथॉरिटी का अप्रूवल लेना पड़ेगा, उसके बारे में हम आएंगे और बात करेंगे कुछ ही मिनटों में, लेकिन उसके पहले ये प्रक्रिया समझ लेते हैं। यदि आपके जो चेंजेस है वो अप्रूव हो गए, वो मंजूर हो गए, तो पंद्रह वर्किंग डेज के अंदर आपको पता चल जाएगा जीएसटी आरईजी बारह फॉर्म के तहत। यदि इन चेंजेस के साथ जीएसटी अफसर खुश नहीं है तो वे आपको एक शो कॉज नोटिस यानी कारण बताओ नोटिस जारी करेंगे और इसके द्वारा वो आपसे अधिक जानकारी की मांग करेंगे और ये किया जाएगा GST REG zero three से। आपको याद होगा कि जीएसटी की अर्जी प्रक्रिया में हमने ये फॉर्म देखा था, तभी भी इस फॉर्म का उपयोग तभी होता था जबकि जीएसटी के अफसरों को अधिक जानकारी की जरूरत थी।
और दोस्तों, यहाँ से प्रक्रिया ठीक उसी की तरह से आगे बढ़ती है। आपको सात वर्किंग डेज के अंदर अंदर वो जानकारी जीएसटी के अफसर को देनी पड़ेगी और वो जानकारी आप देंगे form GST R E G zero four के जरिए। ये आपको सात वर्किंग डेज के अंदर अंदर करना पड़ेगा और उसके बाद अधिक सात वर्किंग डेज के अंदर आपकी इस जानकारी पर गौर करेंगे जीएसटी अफसर और वे फैसला लेंगे कि क्या आपके इस अमेंडमेंट रिक्वेस्ट को अप्रूव करना है जो वे करेंगे GST R E G बारह के तहत, या वो आपके अमेंडमेंट को रिजेक्ट कर देंगे। तो दोस्तों, ये समझ लेते हैं और दो फॉर्म जो हमने अभी देखे, GST R E G ग्यारह जो कि application for amendment after registration का फॉर्म है, और GST R E G बारह जो कि order of amendment of existing registration है। GST R E G बारह यानी कि जीएसटी के अफसर ने आपकी अमेंडमेंट की अर्जी मंजूर कर ली है। दोस्तों, कुछ ही मिनटों पहले हमने ये कहा था कि जीएसटी अफसर का अप्रूवल कुछ ही ऐसे परिस्थितियों में जरूरी होगा और वो ऐसे परिस्थितियां हैं जहां पे आपकी कोई तो महत्वपूर्ण जानकारी बदल गई है। उदाहरण के तौर पे आपके बिजनेस का नाम, आपके बिजनेस का मुख्य कार्यस्थान यानी कि प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस, या और जानकारी जैसे कि आपके पार्टनर्स या डायरेक्टर्स की जानकारी, यदि हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है तो कर्ता कौन है उसकी जानकारी, आपके मैनेजमेंट कमेटी में कौन है शामिल, आपके बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज में कौन शामिल है, आपके सीईओ या चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर या उसके बराबर के दर्जे वाले अफसर में यदि कोई बदलाव आता है तो ये सारे चेंजेस के लिए आपको अप्रूवल की ज़रूरत लगेगी जीएसटी अथॉरिटी से। और अच्छा दोस्तों, यहाँ पे एक महत्वपूर्ण बात याद रखिए कि जीएसटी की कर व्यवस्था पूरी तरह से पैन पर आधारित है। उदाहरण के तौर पे एग्रीगेट टर्नओवर की जो गिनती होती है वो भी पैन के आधार पे होती है। तो यदि आपके पैन में कोई बदलाव आता है तो आपको और कोई पर्याय नहीं है, आपको एक फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, यानी आपको फिर से पूरी तरह शुरुआत से रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। और जी हाँ दोस्तों, अब आपके मन में एक शंका शायद ये आ उठी है कि यदि आप सीजीएसटी एक्ट के तहत रजिस्टर हुए हो तो यदि आपकी कोई जानकारी चेंज होती है तो क्या आपको वही अमेंडमेंट फिर से एसजीएसटी एक्ट के द्वारा भी करना पड़ेगा? जी नहीं दोस्तों, बेफिक्र रहिए, क्योंकि जीएसटी कर व्यवस्था के तहत सीजीएसटी और एसजीएसटी की सभी जानकारी एक ही है। तो यदि आपने सीजीएसटी एक्ट के तहत किसी भी जानकारी को चेंज किया, अमेंड किया, तो ऑटोमेटिकली वो जानकारी एसजीएसटी एक्ट के रजिस्ट्रेशन में भी बदल जाएगी और ठीक उसी तरह यदि आपके एस जी एस टी एक्ट के रजिस्ट्रेशन में आपने कुछ अमेंडमेंट किया तो वो जानकारी भी ऑटोमेटिकली अपने आप बिल्कुल आपके बिना कुछ किए सी जी एस टी में भी अपडेट हो जाएगी। तो इस तरह से अमेंडमेंट की प्रक्रिया बहुत ही सरल हो जाती है। आपको एस जी एस टी और सी जी एस टी के लिए दो अलग-अलग प्रक्रियाओं का बोझ नहीं उठाना पड़ता।